सभी छात्रों का एक बार फिर हार्दिक स्वागत है GANIT DARPAN चैनल पर। देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है चतुर्भुज और चतुर्भुज की परिभाषा एवं उसके प्रकार। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं चतुर्भुज की परिभाषा क्या होती है। तो चार भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को चतुर्भुज कहते हैं। ये बहुत ही सिंपल परिभाषा है, आप याद रख सकते हैं कि चार भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को चतुर्भुज कहते हैं। और टोटल चतुर्भुज जो होते हैं वो छह प्रकार के होते हैं। ठीक है, यहाँ पे ये डायग्राम देख सकते हैं। देखिए चार भुजा है, कौन कौन सी, देखिए यहाँ नाम देता हूं मैं ए, फिर ये बी, एक भुजा हो गई ए बी, दूसरी भुजा यहाँ पे नाम दे देता हूँ सी और ये हो गया डी। देखिए ए बी एक भुजा, बी और सी ये दूसरी भुजा, सी और डी ये तीसरी भुजा और डी से लगाकर ए तक ये चौथी भुजा। अर्थात हम कह सकते हैं कि चार भुजाओं से घिरी हुई एक बंद आकृति होगी, उसे कहेंगे चतुर्भुज, राइट। और चतुर्भुज टोटल छह प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? आयत, वर्ग, समचतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज और पतंग। देखते हैं इनकी सबकी परिभाषा है एवं इनके डायग्राम। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं वर्ग, स्क्वायर, यानी जिस चतुर्भुज की चारों भुजाएं बराबर और चारों कोण बराबर हो, यानी नब्बे डिग्री हो, ऐसे डायग्राम को बोला जाएगा वर्ग। यानी एक ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं समान तथा प्रत्येक कोण क्या हो, नब्बे डिग्री हो, उसे कहेंगे वर्ग। देखिए यहाँ पे मैं नाम दे देता हूं ए, बी, सी और ये डी। ये जो डायग्राम है वो एक वर्ग का है। इसकी विशेषता है कि इसकी चारों भुजा ये समान है। जितनी भी भुजा है, जैसे ये दस सेंटीमीटर होगी, जैसे ये मान लो दस सेंटीमीटर है तो ये भी दस सेंटीमीटर होगी, ये भी दस सेंटीमीटर और ये भी दस सेंटीमीटर। यानी ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं समान हो तथा प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री हो। देखिए ये प्रत्येक कोण है वो नब्बे डिग्री अगर है तो इस टाइप के चतुर्भुज को कहा जाएगा वर्ग। ठीक है, और वर्ग का अगर आपको परिमाप निकालना है तो ये सूत्र इस्तेमाल करना है, चार इंटू भुजा, और क्षेत्रफल निकालना है तो भुजा इंटू भुजा। ठीक है, नेक्स्ट है आयत यानी रेक्टेंगल, यानी जिस चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं बराबर और चारों कोण बराबर अर्थात नब्बे डिग्री हो, यानी कि इसकी भी विशेषता वर्ग जैसी है, प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री होना चाहिए, इसका प्रत्येक कोण है वो नब्बे डिग्री होगा। और साथ ही इसकी विशेषता है कि आमने सामने की जो भुजा है वो समान होगी, यानी ये भुजा इस भुजा के समान होगी और जो ऊपर वाली भुजा है वो नीचे वाली भुजा के समान होगी। तो परिभाषा आप याद रख सकते हैं कि ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं समान हो या फिर कह सकते हैं आमने सामने की भुजाएं समान हो तथा प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री हो, उसे कहा जाएगा आयत। देखिए इसका नाम दे देते हैं ए और बी, सी और ये डी, राइट। तो जो ए बी भुजा है, ए से बी वो भुजा किसके बराबर होगी, सी से लगाकर डी तक। इसी प्रकार जो ए डी भुजा है ये किसके बराबर होगी, बी सी के। तो इस ढंग से आप समझ सकते हैं कि आमने सामने की भुजाएं समान तथा प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री हो, उसे कहेंगे आयत। अब आयत का परिमाप निकालना है तो ये सूत्र इस्तेमाल करना आपको, दो ब्रैकेट लंबाई प्लस चौड़ाई। ठीक है, क्षेत्रफल निकालना है तो लंबाई इंटू चौड़ाई।
नेक्स्ट है समचतुर्भुज यानी रोम्बस। जिस चतुर्भुज की चारों भुजाएं बराबर और सम्मुख कोण बराबर हो, यानी ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं तो समान हो तथा सम्मुख कोण समान हो, यानी आमने सामने वाले जो कोण है वो अगर बराबर है तो ऐसे चतुर्भुज को बोला जाएगा समचतुर्भुज। यानी देखिए इसकी विशेषता क्या है, ए बी सी और ये डी। ठीक है, एक चतुर्भुज है जिसकी सभी भुजाएं यानी बराबर होगी, अर्थात A B B C C D और ये डी ए, ये अगर भुजाएं सभी समान है, साथ ही इसका सम्मुख कोण अगर समान है, जैसे ये कोण इस सी के बराबर होना चाहिए और बी है वो किसके बराबर होगा, डी के, तो ये चतुर्भुज कहलाएगा समचतुर्भुज। अब देखिए आपने देखा कि वर्ग और समचतुर्भुज के अंदर कुछ समानता है। वर्ग भी ऐसा चतुर्भुज होता है जिसकी चारों भुजाएं क्या हो, समान हो। इसी प्रकार समचतुर्भुज भी एक ऐसा चतुर्भुज है जिसकी चारों भुजा क्या है, समान है, परंतु वर्ग के अंदर प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री का होता है, जबकि समचतुर्भुज के अंदर सम्मुख कोण है वो समान होता है, इसके अंदर नब्बे डिग्री का कोण नहीं होता। ये आपको अंतर मुख्य रूप से ध्यान रखना है कि वर्ग के अंदर प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री होगा, जबकि समचतुर्भुज के अंदर नब्बे डिग्री का कोण नहीं होता। इसके सम्मुख कोण समान होते हैं, यानी आमने सामने के जो कोण है वो समान होंगे। ठीक है, परिमाप निकालना है तो इसका सूत्र लगाना है चार इंटू भुजा, क्षेत्रफल निकालना है आधार इंटू ऊंचाई, या फिर आप सूत्र लगा सकते हैं एक बटा दो इंटू विकर्णों का गुणनफल। तो ये तरीका है आपके समचतुर्भुज के क्षेत्रफल और परिमाप निकालने का। नेक्स्ट जो चतुर्भुज है वो है समलंब चतुर्भुज। इसकी परिभाषा है कि जिस चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का एक जोड़ा समांतर हो उसे कहेंगे समलंब चतुर्भुज। यानी इस चतुर्भुज की विशेषता क्या नजर आ रही है, देखिए यहाँ नाम देता हूं मैं ए बी सी और ये डी। तो देखिए एक जोड़ा है, चतुर्भुज के अंदर दो जोड़े होते हैं, तो यहाँ पे एक जोड़ा जैसे ए बी है, ये जो भुजा है किसके समांतर है, डी सी के अंदर। समांतर का मतलब आप अच्छे ढंग से समझते होंगे कि ऐसी दो रेखाएं जिन्हें अनंत तक बढ़ाए जाने पर भी एक दूसरे को प्रतिच्छेदित न करे उसे कहेंगे समांतर रेखाएं, राइट। तो जैसे यहाँ पे जो ए बी है वो किसके समांतर है, डी सी के अंदर। अगर मैं इन भुजाओं को आगे बढ़ाऊं ऐसे तो ये अनंत तक बढ़ाने पर भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेगी, यानी कि दोनों ये भुजाएं हैं वो क्या है, समांतर है। और ये जो ए डी और बी सी है वो एक दूसरे को आगे बढ़ाने पर क्रॉस हो रही है। देखो ये यहाँ पे आगे बढ़ाएंगे तो ये एक दूसरे को क्या करेगी, क्रॉस करेगी। तो सिर्फ इसके अंदर एक जोड़ा ही क्या है, समांतर है, इसलिए ऐसे चतुर्भुज को बोला जाएगा समलंब चतुर्भुज। अर्थात आप याद रख सकते हैं कि जिस चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का एक जोड़ा समांतर हो उसे कहेंगे समलंब चतुर्भुज। अब इसका परिमाप निकालना है तो भुजाओं का योग करना होगा और क्षेत्रफल निकालना है तो एक बटा दो इंटू समांतर भुजाओं का योग इंटू ऊंचाई। तो ये फॉर्मूले सब आप याद रख सकते हैं क्योंकि बड़ी कक्षाओं के अंदर आपको इस टाइप के सभी क्वेश्चंस मिलेंगे जिसके अंदर आपको समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने का बोला जाएगा, कभी परिमाप निकालने का बोला जाएगा, तो आप इन सूत्रों का इस्तेमाल करके आप इजीली निकाल पाएंगे। नेक्स्ट है समांतर चतुर्भुज।
जिस चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं समांतर और बराबर हो, यानी एक ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं समांतर हो तथा बराबर हो, ऐसे चतुर्भुज को बोला जाएगा समांतर चतुर्भुज। देखिए यहाँ पे इस डायग्राम से समझते हैं, ये एक समांतर चतुर्भुज है, ए बी सी और ये डी। अब देखिए इसके अंदर क्या विशेषता है कि इसके भुजाओं के दोनों युग्म है वो समांतर है। कौन कौन सा, देखिए ए बी है, ये जो भुजा है इस भुजा के समांतर है डी सी के अंदर, और इसी प्रकार ए डी है वो किसके समांतर है, बी और सी के, राइट। तो अगर भुजाओं के दोनों युग्म समांतर है तो उसे बोला जाएगा समांतर चतुर्भुज, और सिर्फ भुजाओं का अगर एक युग्म समांतर है तो उसे बोला जाएगा समलंब चतुर्भुज, जो इससे पहले मैंने आपको बताया। साथ ही इसकी विशेषता होती है कि इसके जो सम्मुख भुजा है वो भी बराबर होती है, यानी ए और डी जितनी लंबी होगी, जैसे दस सेंटीमीटर, तो ये जो बी सी है वो भी दस सेंटीमीटर होगी। जिस प्रकार आयत में कैसे होती है उसी प्रकार आपको ध्यान रखना है कि आमने सामने की भुजा इसके अंदर समान होगी, समांतर चतुर्भुज के अंदर भी समान होती है और आयत के अंदर भी समान होती है। ओके, अगर मान लो इसका परिमाप निकालना है तो आपको सूत्र लगाना है कि दो इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, क्षेत्रफल निकालना है तो आधार इंटू ऊंचाई। तो नेक्स्ट आपके है पतंग, जो कि हमारा छठा चतुर्भुज है। देखिए इसकी विशेषता है वो जिस चतुर्भुज की आसन भुजाओं के दोनों जोड़े अगर बराबर है तो उसे कहेंगे पतंग, यानी ऐसा चतुर्भुज जिसकी आसन भुजाएं समान हो उसे कहेंगे पतंग। देखिए यहाँ पे आसन भुजाओं का मतलब है पास पास वाली दो भुजाएं, देखिए ए बी सी और ये डी, ए से लगाकर बी तक ये जो भुजा है वो बराबर होगी ए से लगाकर डी तक, ठीक है, यानी दोनों भुजा ये समान होगी, और साथ ही सी बी ये जो भुजा है वो किसके बराबर होगी, सी डी के। तो ऐसा चतुर्भुज जिसके अंदर आसन भुजाओं के दोनों जोड़े बराबर हो उसे कहा जाएगा पतंग। ठीक है, बहुत ही सिंपल परिभाषा है। और परिमाप अगर निकालना है तो वही दो इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, और क्षेत्रफल निकालना है तो एक बटा दो इंटू विकर्णों का गुणनफल।